हाई दोस्तों आप देख रहे हैं गुरुजीत व्लॉक्स और आज हम बात करने वाले हैं टॉप फाइब बाइक अंडर 80,000 रुपीज दोस्तों अगर आप प्लान कर रहे हैं बजट बाइक का जो अच्छी माइलेज भी देती हो आपके डेली राइडिंग के लिए अच्छी ह और किसी को गिफ्ट देने वे भी आपको चीप एंड बैस पड़ जाए जो कि आपको अच्छा प्रफॉर्मिस भी दे दे सिटी राइड पे तो दोस्तों ये वीडियो होने वाली आपनों उगले बहुत जाने इंपरमेडिव बिकॉज एक ओनर एक बायर पॉइंट आप व जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए अपने फ्रेंड और फैमिलीज के साथ शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब जरू कर लिजिए नोटिफिकेशन बेल भी जित दवाद जल्दी से ताकि ऐसी वीडियो आपके लिए में टाइम बना सको दोस्तों नुबर 5 पे ह अगर इसमें हाईलाइट करूम है इस मॉडल के तो दोस्तों पारफुल 125cc इंजिन मिल जाता है दोस्तों साइलेंट स्टार्ट ACG मिल जाता है आपको इसमें इलेक्रिक स्टार्ट मिल रहा है है HET BS6 इंजिन मिल रहे हैं 5-step adjustable rear shock absorber मिल रहा है दोस्तों आपको इनलोग इंच्रुमल क्रेस्टर मिल जाते हैं आपको CBS ब्रेकिंग मिल रहे हैं ट्यूबलस टार और अलाविल के यह सो फीचर्थ है आपको मिल जाते हैं अगर इसमें प्रोज और कॉंस की बात करें जो कि इंपॉर्टन है बाहि करते हैं आपको इसी ध्यान देनी च है और कौन की बात की जाये तो डिजाइन बोले के थोड़ा सब्सक्राइब करें नियों चुका है इसका अच्छा है अदो बहुत सारे राइडर जो है डाली यूज के लिए इसको यूस करते हैं दोस्तों नबर फोर पे है बजाज पल्जर 15C नियों मॉडल दोस्तों यंग आपको यह मिल जाता है दोस्तों आपको सीबियस ब्रेकिंग मिल जाती है इसमें टैंक जो है और दोस्तों क्लिप ऑन हेंडिल बार मिल जाता है और सैमी डिजिटल आपको इंस्ट्रुमेंट कंसोल भी मिल रहा है दोस्तों यह तो कि प्रोज एंड कॉंस के बात करें तो थोड़ा सा बाइक को हैवी के जग कहा जा रहा है यंग्स्टर के हिसाब से अधर्वाइस यह यूजर भी बहुत ही अच्छा है पॉजिटिव है इस मॉडल को लेके और दोस्तों इस मॉडल में भी आपको दो विरेंट मिल जाते हैं डिस्क एंड ड्रम जो प्राइजिंग है इसकी 69,000 तो 73,000 के एक्षोन प्राइज में आपको यह मॉडल मिल जाते हैं की फीचर अगर दोस्तों अगर कुछ इसमें की फीचर अगर और भी हाइलेट करें तो ड्यूल टोन जो है बॉडी ग्राफिक मिल रहा है आपको अनलोग डिजिटल इंस्ट्रूमिल क्लस्टर मिल जाता है LED टेल लाम मिल जाता है अलॉइविल ट्यूबलेस टायर मिल जाता है दोस्तों कॉंस के अगर बात की जाए तो इसका जो हैडलाइट उसका प्रॉपर फोकस नहीं है ऐसा यूजर रिव्यू है इसके अलावा कुछ भी ऐसी चीज नहीं है जो राइडर्स को पसंद नहीं आ रहे हैं इसलिए डिजर्व कर रहा है थर्ड नमबर दोस्तों नमबर आवरेस दे देती है और दोस्तों 100 km per hour की स्पीड जो है वो टच कर लेती है 5-speed gear मिल जाता है CBS ब्रेकिंग मिल रहा है इलामट फाइल लिटर्स का आपको इसमें फील टैंक मिल जाता है 142 kg की ये बाइक है दोस्तों और दोस्तों पावरफूल 110.66C engine DTSI engine मिल जाता है और अनलोग डिटल कंसोल मिल जाता है मैंटेनिस फ्री मैटरी मिल रही है LED टेल लाइट है एलेक्रिक स्टार्ट है स्प्लिट सीट ऑप्शन जो की बहुत अच्छा लुक में लग रहा है और दोस्तों इस सेग्मेंट में हैवी वेट जो इसका बहुत ही जाता है मतलब बाकि ज इसमें थोड़ा सा पॉब्लम जो देखा जा रहा है वो सर्विस साइड में फिंगर पॉइंटिंग ज्याता है जिसे सर्विस जो है बजाच की उस पर फिंगर पॉइंटिंग है अदर्वाइस ये मॉडल जो है पर्फेक्ट है सेकंड नबर टोटली डिजर्व करता है दोस दो 74,000 तो 78,000 के एक शोरों प्राइज में आपको ये मॉडल मिल जाता है इसकी जो मायलेज है 64 kmpl के आता मिल जाती है 95 की स्पीड तक ये टच कर लेता है और 5 स्पीड गेर मिल जाता है CBS ब्रेकिंग मिल रही है 11 लीटर का आपको फ्यूल टैंग केंपिसिटी मिल रहा है 118 क लोग ये बाइक है दोस्तों अगर की फीचर्स थरो सा हाइलाइट करें तो मस्कुलर टैंक लेयाउट मिल जाता है LED टेल लैंप और आपको हैड लैंप भी मिल रहा है दोस्तों स्पोर्टी अलाइबिल्स मिल रहे हैं ट्यूबलेस टायर मिल रहा है फुली डिजिटल इंस् इसका रेलेवटल इंजिन जो हैं ओंडा का वो बारिडर्स को बहुत आपसेंदाता है इसकी ब्रांड को बहुत जादा अच्छी है तो अधर जो इसके होंडा के मॉडल ते जो जो श्राइन के मॉडरल थे इसकी जो बाइब कॉलिटी थोड़ी लग रही है बट थोड़ा स में cons भी दिया हुआ है दोस्तों इसमें जो है थोड़ा सा फीचर जो है अगें थोड़ा सा कम किया हुआ है and slightly जो है इसका ground clearance जो है उस पे थोड़ा फिर पॉंटिंग की जा रही है otherwise ये model top को totally deserve कर रहा है दोस्तों I hope दोस्तों आपको top 5 list जो under 80,000 है ये पसंद आये होगी है दोस्तों क्या है आपका suggestion आपको क्या लगता है वो जरू मुझे comment section बताएगा दोस्तों मैं एक चीच जरू के लिए क्लेकर चाहूंगा कि दोस्तों वैसे तो maximum पाइप जो models है वो एक riders की needs है वो fulfill करते हैं pocket friendly भी होते हैं performance भी अच्छा दे देते हैं और दोस्तों low maintenance भी होते हैं तो दोस्तों मैं यहाँ वीडियो का एंड करना हूँ अगर आपका कोई doubt and query है या suggestion है तो comment section का भरपूर उपयोग करिए ख्याल रखे ध्यान रखे और देखते रही गुरुची व्लॉग ऐसी बहुत सारे informative वीडियो आपके लिए आती रहेंगी बाई